किसना भाईया, इनका पिलोग्राम तो फिट हो गया, अब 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 धनराज की पारी है, धनराज सेट धनराज, बोलो चूब, बोलो, आपके पास एक कोठी है, सर्क नाम की, मैं उसे खरीदना चाहता हूँ, मगर मैं उसे बेचना नहीं चाहता, सोच लिजे मूँ मांगी किमत दूँगा, मैं फिर भी तैयार नहीं हूँ, पचास में भी नहीं, अरे बया पचपन में भी नह साथ में, तब समटा केमन थी, मैंने बोल दिया ना आपको, सत्तर में, आप कौन साब बोल दें, असे, अखिर इस कोठी में ऐसा है क्या, मेरा पटल भी कि, नबे, ठेरिये, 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 आप इतनी जीत करने हैं तो मैं आपके दिल टोडू कर नहीं, मगर एक बात प मैं मजाक नहीं करता हूँ, ठीक है, ठीक है, अब मेरे घर पर रुपया लेकर आजएए, मैं सब काख़ात त्यार करवा तो, ओके, काख़ात मैं त्यार करवा चुका हूँ, आपको सिर्फ दस्तकत करना है, मेरा आदमी नबे लाक लेकर भार खड़ा है, जाकर दर्वाजा खड़ा हूँ, ओके, काम करिया, रखना मत है, मैं भी आता हूँ, रखना मत। गुड्मार्णिंग, ये रहे आपके कांगजार, और ये रहे आपके नबे लाक, अध्रयल, आपके आपको कैसे पता चला कि मैं 90 लग पर आकरी मान जाओंगा मुझे आदमी की आवकाद का अंदाजा है धनराज मैं जानता हूं कौन कहां आकर तूट सकता है कि यह लिजे हमारे गुजराती में एक कहावत है कि जो आदमी की बात समझ में ना आये उसके दाथ कभी सौधा नहीं करना चाहिए लेकिन मुझे आपकी बात समझ में आती है इसके लिए मैं आपके दाथ सौधा करूँगा क्योंकि इसमें मेरा फाइदा है एक बात मुझे बताईए आपके बाई साथ जमीन के भाव को आस्मान तब पहुचाना चाहते है क्या जी नहीं उनका पिरोग्राम थोड़ा उल्टा है वो आस्मान पे बैठे हुए कुछ लोगों को जमीन पे लाना चाहते है बात में जी एपक झाहते है कि पिरोगा क्यों साथ जुझा थार बार काने गी आओ हलो एड़ी एड़ी आपके फैक्टे में आग लगते ही है क्या फैक्टे में आग लगते ही है इहा अरे कोन बोलसे है तुम वाच्बेर बोलसे कानिकार सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आओ तो तुम्हारे फोल की भी घंटी